नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको बताएँगे इस खल्ली की किस तरह से यूज किया जाता है अपने पौधे पर, इस खर्री का क्या महत्व है। सो मैं आपको आज अपनी वीडियो पर बताऊँगी दोस्तों। इसमें बहुत सारे प्रोटीन, विटामिन्स, एलिमेंट्स सारे के सारे मौजूद रहते हैं। ये हमें तो फेंक देते हैं, पर दोस्तों आपको इसको क्या पौधे पर रिस्पॉन्स आती है, यदि आपको जानकारी नहीं है तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए, तभी आप समझ पाओगे कि इस खर्री का क्या महत्व है हमारे पौधे पर। दोस्तों, आपने सभी तरह का खाद या Booster Dose डाला होगा, पर इस चीज़ को अपना कर देखो कि इसमें कितना सारे विटामिन्स और एलिमेंट्स मौजूद हैं। दोस्तों, ये खर्री में जो है वो आपके कापर है, तांबे है, मैग्नीशियम है, मैग्नीज है, सल्फर है और कार्बोहाइड्रेट है। इसमें बहुत सारे एलिमेंट्स पाए जाते हैं। इसको पौधे पर बहुत ही बढ़िया वर्क की। तो दोस्तों, इस तरह से इसमें सारे एलिमेंट्स मौजूद रहते हैं। तो सबसे पहले आपको करनी क्या है कि इस तरह से देखिए, ये हमारे जो हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ अपनी वीडियो पर। तो सबसे पहले आपको लेना है पानी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि 100 ग्राम यदि खल्ली हम लेते हैं तो आपको पानी कितना लेना है। सो मैं आपको बताती हूँ कि पानी आपको 2 लीटर लेना है। जैसे कि इसको 100 ग्राम इसमें खर्री डालकर आपको इसको तो इसको हम 2 लीटर पानी में 100 ग्राम सरसों का खर्री डालकर इसको डिकम्पोस्ट होने के लिए मैं छोड़ देती हूँ। दोस्तों, इस तरह से यदि 2 लीटर पानी में 100 ग्राम खल्ली डालते हैं तो इसमें आप फिर 10 लीटर पानी मिलाकर आप इसको फर्टिलाइज़र बना तो 10 लीटर पानी में आप 100 ग्राम खर्री को डालकर यूज करते हो दोस्तों, तो इसका रिस्पॉन्स बहुत ही बढ़िया आती है। क्योंकि 10 हम आपको बताते हैं कि 10 लीटर पानी में ही आप 100 ग्राम इस खर्री को डालकर आप यूज कर कर आप पौधे पर डालें, इसका रिस्पॉन्स आपको बहुत ही बढ़िया आए। तो दोस्तों देखिए, इस तरह से मैं तो बाल्टी ले लिया है। अब इसमें आपको क्या करना है, इस खर्री को डाल देना है। इसमें आप एक अंदाज से आप 100 ग्राम डाल दें, जैसे कि मैं इसमें डाल दे रही हूँ। देखिए, आप मेरी वीडियो को देखिए और इसमें समझकर आप डालें। ये मैंने एक बाल्टी में मैंने 100 ग्राम डाल दिया है। अब आपको क्या करना है, दूसरी बाल्टी को लेनी है। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ खाली बाल्टी, तो इस तरह से आप एक बाल्टी देखिए, ये हमारे दूसरी बाल्टी है। तो दोस्तों, सौ ग्राम डाल दिया है। अब मैं दूसरे बाल्टी लिया है, इसमें भी आपको सौ ग्राम डाल देना है। जैसे कि मैं आपको डालकर दिखा रही हूँ, इस तरह से आप इसमें भी एक अंदाज से सौ ग्राम के हिसाब से आप डाल दें। देखिए, ये मैंने इसमें भी डाल दिया है। अब आपको क्या लेना है, विश डी कंपोजर। ये देखिए, हमारे कंपोस्टर है, ये बहुत ही बेहतरीन पौधे पर वर्क करती है और ये पौधे को बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिलाती है। दोस्तों, ये यदि आप नहीं नहीं मिलती है तो आप ये ये बूस्ट डिकम्पोजर जो है वो अपने आप में बहुत ही बेहतरीन पौधे पर वर्क करती है। इस तरह का ये फर्टिलाइज़र है। ये वेस्ट डिकम्पोजर आप घर पे बना सकते हो सड़े हुए गोबर, और ये मिट्टी को, लाइफ को बढ़ाती है वेस्ट डिकम्पोजर। ये बहुत ही बढ़िया वर्क करती है पौधे पर। दोस्तों, आज हम आपको बता रहे हैं, ये वेस्ट डिकम्पोजर है जो हम आप पाँच लीटर ले रखी है। अब इसमें भी मैं आपको दिखाती हूँ सरसों के खर्री, इसमें भी आपको सौ ग्राम यूज करना है। जैसे कि इस तरह से आप देखिए, हम इसमें डाल दे रहे हैं। आप इसको सौ सौ ग्राम के हिसाब से आप डालें। दोस्तों, आप इसको डालकर भूलिएगा नहीं, इसको आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत बेहतरीन और बहुत ही बढ़िया वर्क करेगी पौधे। तो दोस्तों, आपको इन तीनों फर्टिलाइज़र को कम से कम चार से पाँच दिन के लिए आप छाए स्थान पर रख दें, क्योंकि इस तरह से आप इसको फर्मेंटेशन का क्रिया होने दें, क्योंकि ये चार से पाँच दिन में इनके फर फर्मेंटेशन का क्रिया हो जाएगी और बहुत ही। तो दोस्तों, तीनों बूस्टर तो मैंने बनाकर आपको बनाने के लिए बताया है, लेकिन ऑलरेडी मैं पहले से बनाकर रखी हूँ दोस्तों। लेकिन तीनों चीज़ में आपको क्या ऐसा डालना है तो मैं आपको तो दोस्तों इस तीनों फर्टिलाइज़र को थोड़ा बूस्ट करने के लिए हमें क्या डालना है, तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि ये मैंने यहाँ पर 100 ग्राम की एक अंदाज डीएपी खाद मैंने लिया है। तो दोस्तों, आपको डालना कितना है तो मैं आपको दिखाती हूँ कि इस तरह से ये हमारी जो नई बाल्टी है इसमें हम पाँच लीटर में बनाए हैं। तो पाँच लीटर में आप कम से कम 10 से 15 ग्राम आप एक अंदाज से डाल सकते हो। जैसे कि मैं इसमें आपको डालकर दिखाती हूँ। ये हमारे नए बाल्टी है, बीच वाली बाल्टी में मैंने इसको 10 से 15 ग्राम मैंने डाल दी। तो दोस्तों, इस तरह से देखिए, मैंने इस बूस्ट में मैंने फिर से पाँच लीटर पानी आपको ऑलरेडी मिक्स कर देना है। आप गिनती कर कर पाँच लीटर पानी डालें, जैसे कि मैं आपको डालकर दिखा रही हूँ। इसमें भी डालें और इसमें भी डालें, इस तरह से आप पानी डालें।
तो अब हम आपको डालकर दिखाते हैं, क्योंकि इसमें मैंने उन्नीस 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 जो एन पी के होते हैं वो मैंने इसमें पर लीटर, एक लीटर पर तीन ग्राम आपको यूज करना है। जैसे कि हमारे दस लीटर हैं तो उसमें तीस ग्राम आपको यूज करना है। और ये हमारे डी ए पी खाद, जिसे हम एक, ये पाँच लीटर पानी है, पाँच लीटर में हम डी ए पी खाद को दस से पंद्रह ग्राम मैंने यूज किया है। और ये हमारे बीस डी कंपोस्टर है, जिसे हम इस पर मिक्स करके ऑलरेडी पहले से रखी हूँ। तो अब आपको इसको कैसे डालना है तो मैं आपको डालकर दिखाती हूँ। चलिए पौधे पर, तो देखिए ये हम आपको दिखाते हैं, इस तरह से मैं ले ली है। अब देखिए ये हमारे फ्लावर वाले प्लांट है, इस पर डाले। ये हमारे देखिए इसमें फूल कितनी खूबसूरत सी खिल रही है, इस पर डाले, यहाँ डाले, फिर इस पौधे पर डाले। दोस्तों कुछ सब्जी वाले प्लांट है, जैसे बैगन का प्लांट मैंने लगाया है लगाया है तो इस पर भी आप इस तरह से डालें। ये हमारे कुछ अदरक का पौधा है, इस पर भी डालें। ये हमारे कुछ लहसुन है तो इस पर भी डालें, क्योंकि ये पौधे पर वर्क बहुत ही बढ़िया करती है और इसका रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा कि कितना अच्छा इसका रिस्पॉन्स आई है। दोस्तों इस तरह से देखिए मैंने आपको तो डालकर दिखाई। तो दोस्तों देखिए ये मैंने पहले से ऑलरेडी कर कर रखी हूँ। इस तरह से देखिए मैंने जो बना कर रखी हूँ, इसके फर्मेंटेशन का क्रिया पूर्ण हो चुकी है। तो दोस्तों देखिए ये हमारे तीनों बूस्टर मैंने बनाकर रखी हूँ। ये आप देख सकते हैं कि कितने बढ़िया तरीके से मैंने बनाकर रखी हूँ। और इसको आपको कैसे डालना है, कैसे मिक्स करना है तो मैं आपको दिखाती हूँ। पहले तो मैंने पाँच लीटर पानी में बनाकर दिखाई हूँ। ये बेस्ट डिकम्पोस्टर है, सरसों का खलरी, जिसमें मैं ये डी ए पी मिक्स किया है। और ये हमारे उन्नीस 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 जो फर्मेंटेशन का प्रतिक्रिया को पूर्ण करती है। तो इसमें मैंने ये तीनों बूस्टर में पाँच पाँच लीटर कर कर मिक्स कर दिया है। अब इसको आपको कर, लेकिन दोस्तों इस बूस्टर को आप घर पर बनाना अवश्य सीखो, क्योंकि मैंने आपको तो बनाकर दिखाई हूँ इस तरह से बूस्टर, तीन तरह का बूस्टर है, लेकिन आप इसको इंडोर वाले प्लांट पर बिल्कुल भी ना डालें, क्योंकि ये हमारे जो है सड़े हुए गोबर की खाद है और ये हमारी जो है डी ए पी खाद है और ये हमारे जो है उन्नीस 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 जी ये फर्मेंटेशन का प्रतिक्रिया कर लिया है। ये पौधे पर बहुत ही बढ़िया वर्क करेगी। तो आप इस तरह से देखिए हमारे सरसों का खर्री है जिसे मैंने यूज कर कर बनाया है। दोस्तों आप भी इसको अवश्य बनाएं और इस, इस जो हमारे खर्री है इसका जानकारी प्राप्त करें, क्योंकि ये पौधे पर वर्क बहुत ही बढ़िया दिलाती है। और आपके जब पौधे पर ये Booster Dose डालोगे दोस्तों तो ये प्लांट का क्या होगा, विटामिन्स, एलिमेंट्स और उसके ऑक्सीजन जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो सारे पौधे तक पहुंचाने की प्रतिक्रिया को पूर्ण करती है। तो दोस्तों आपको इस तरह का जानकारी कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।